So hello students, welcome you all on Engineers Career Point. So see my dear students, this side Mukesh sir, और आज हम डिस्कस करेंगे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक जिसके बहुत सारे एप्लीकेशंस हैं। एप्लीकेशंस अगर आप प्लेसमेंट के लिए जा रहे हो तो भी वहाँ पे आपको बहुत जगह ये वाला डेटा स्ट्रक्चर यूज़ करना पड़ेगा। एंड अगर हम GATE की बात करें तो GATE में भी हर साल उस टॉपिक से रिलेटेड एक प्रॉब्लम हमेशा आएगा। तो मैं बात कर रहा हूं अपने टॉपिक की, that is heap. That is heap. अब, अब इस आज के वीडियो में एक्चुअल में ये टॉपिक थोड़ा बड़ा है, तो इस वीडियो को या इस टॉपिक को हम दो वीडियो में कवर, कवर करेंगे। पहला आज हमारा डिस्कशन रहेगा कि heap है क्या, heap में हम इंसर्ट कैसे करेंगे, इन heap में डिलीट करने का टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या है, कितने टाइप्स की heap है, और उसके बाद में हम जो पार्ट टू है उसमें डिस्कस करेंगे कि हम ऑप्टिमाइज कैसे कर सकते हैं। और साथ ही साथ हम एक टॉपिक को रीड करेंगे that is heap sort, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है लाइक क्विक सॉर्ट। और साथ ही साथ हम देखेंगे कि previous year questions, एक बार आपने ये टॉपिक कर लिया तो हम डिस्कस करेंगे और एनालाइज करेंगे कि जो हमने पढ़ा है क्या हम कैपेबल हैं PYQ previous year questions GATE के उस टॉपिक से कवर करने में। अगर हाँ, it means आप राइट डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं। तो स्टार्ट करते हैं my dear students, पहला टॉपिक that is heap. तो heap है क्या? देखो बहुत सारे डेटा स्ट्रक्चर हैं, वैसे ही heap एक क्या है, a heap is a first point is a complete और I can say almost complete binary tree, is a almost complete binary tree. What is heap? Heap is a almost complete binary tree. सबसे पहली बात, फाइन। तो अब सबसे पहले हमें ये देखना होगा कि ये ऑलमोस्ट कंप्लीट बाइनरी ट्री का मीनिंग क्या है। देखो अगर मैं बात करूं कंप्लीट बाइनरी ट्री की, कंप्लीट बाइनरी ट्री एक ऐसा बाइनरी ट्री, सबसे पहले फिर हमें बाइनरी ट्री के बारे में बात करना पड़ेगा। What is binary tree? A tree which in which each node has at most two child. एक ऐसा ट्री जिसमें हर एक नोड के एट मैक्स दो चाइल्ड हो सकते हैं, that is binary tree. तो अब हम बात करते हैं कंप्लीट बाइनरी ट्री, एक ऐसा बाइनरी ट्री जिसका जिसका हर लेवल कंप्लीटली फील्ड हो। अगर मान लो मैंने इतना बना दिया तो इस नोड का राइट चाइल्ड नहीं है, इट मींस ये कंप्लीट बाइनरी नहीं हुआ। बट अगर मैं जैसे ही एक और एलिमेंट को इंसर्ट कर दूंगा तो ये है complete binary tree. That means जो लास्ट लेवल है उसमें सभी एलिमेंट प्रेजेंट होंगे। एक और एग्जांपल देख लेते हैं। देखो इसमें भी लास्ट लेवल के सारे एलिमेंट प्रेजेंट है, that's why it is called complete binary tree. तो अब हम बात करते हैं ऑलमोस्ट कंप्लीट बाइनरी ट्री की। अब देखो क्या होता है, ऑलमोस्ट कंप्लीट बाइनरी ट्री में लास्ट लेवल पे कुछ एलिमेंट नहीं होते हैं, अदर देन दैट हर एक लेवल कंप्लीटली फिल्ड होगा, उसका लेफ्ट चाइल्ड भी होगा, उसका राइट चाइल्ड भी होगा। That is called almost complete binary tree. Fine, तो हमने बाइनरी ट्री को देख लिया, कंप्लीट बाइनरी ट्री को देख लिया, ऑलमोस्ट कंप्लीट बाइनरी ट्री को देख लिया। तो हमने heap का क्या कहा, एक पार्शियल डेफिनेशन हमने ये रीड की कि ये क्या है, एक ऑलमोस्ट कंप्लीट बाइनरी ट्री है। अब बात करते हैं सेकंड पॉइंट की। देखो heap जो है वो कई टाइप्स की होती है। Fine, that is types of heap. Heap कई टाइप की है। फाइन, तो देखो फर्स्ट जो है that is called minimum heap और I can say min heap, और सेकंड जो टाइप है वो है max heap, that is called maximum heap. अब मिन heap क्या है, मैक्सिमम heap क्या है, एक एग्जांपल से समझते हैं पहले। सी, अगर मैं बात करूं मिन heap की, अगर मैं बात करूं मिन heap की, सबसे इंपॉर्टेंट ये ध्यान रखना कि heap बहुत जगह यूज होती है, वो चाहे मिनिमम heap हो चाहे मैक्सिमम heap हो। अगर हम इसके अलावा कोई अदर डेटा स्ट्रक्चर यूज करते हैं तो उस केस में टाइम कॉम्प्लेक्सिटी हमारी बढ़ जाएगी। दैट्स वाई ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है और बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है कॉम्पिटिटिव प्रोग्रामिंग के लिए, प्लेसमेंट के लिए, GATE के पेपर के लिए ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है। बात करते हैं मिन heap. मिन heap क्या कहता है कि जो पेरेंट होगा, कि-, किसी भी नोड का जो पेरेंट होगा, parent is always less than equal to left child, always less than equal to right child. Example जैसे 10 है, फिर 20 है, फिर 30 है, फिर यहाँ पे 60 है, 40 है, 90 है और ये 80 है। इट मींस क्या ये स्ट्रक्चर फुलफिल कर रहा है मेरी इस कंडीशन को? देखते हैं। देखो ये क्या है, पेरेंट। पेरेंट किसका है, 20 और 30 का। क्या पेरेंट 20 और 30 से छोटा है? है। तो इट मींस ये नोड मेरी सेटिस्फाई कर रही है मिन heap की प्रॉपर्टी को। फाइन। अब 20, 20 के चाइल्ड कौन है, 60 और 40। क्या 60 और 40 से छोटा है 20 पेरेंट? यस। 30, 90 और 80 से छोटा है? यस। इनके कोई चाइल्ड नहीं है। इट मींस लीफ लेवल के नोड हमेशा प्रॉपर्टी को सेटिस्फाई करेंगे। That is min heap. Similarly अगर मैं बात करूं मैक्स heap की, मैक्स heap, मैक्स heap में क्या होगा, जो पेरेंट है किसी भी नोड का that is greater than equal to right child, that is greater than equal to left child. इसका एग्जांपल ले लेते हैं, 100, नेक्स्ट 80, 90, then 60, 75, then 40 and 45। Fine. तो अब देखो अगर हम बात करें पेरेंट की, पेरेंट है 100, किसका, 80 और 90 का। तो क्या 80 और 90 से बड़ा है 100? यस। 80, 60 और 75 का पेरेंट है, क्या बड़ा है अपने चाइल्ड से? यस। 40, 45 क्या बड़ा है अपने चाइल्ड से 90? यस। इट मींस ये हो गया हमारा एग्जांपल मैक्स heap का। तब सर अब एडवांटेज क्या है मिन heap और मैक्स heap में? आप एक सिचुएशन को इमेजिन करके देख ली, मान लीजिए आपके पास एक एरे है, उस एरे में से आपको मिनिमम एलिमेंट निकालना है तो आपको ऑर्डर ऑफ एन टाइम लगेगा। उस एरे में से आपको मैक्सिमम एलिमेंट निकालना है, ऑर्डर ऑफ एन टाइम लगेगा। But in the case of max heap अगर मैक्सिमम निकालना है, हमें पता है जो फर्स्ट एलिमेंट होगा वही हमारा मैक्सिमम एलिमेंट होगा in the case of max heap. Min heap में जो रूट होगा, जो फर्स्ट एलिमेंट होगा, वही हमारा मिनिमम एलिमेंट होगा। तो किस, कितने टाइम में मिल रहा है हमें? ऑर्डर ऑफ वन टाइम। और कांस्टेंट टाइम में मिन heap में से हम मिनिमम एलिमेंट निकाल सकते हैं, मैक्स heap में से हम मैक्सिमम एलिमेंट निकाल सकते हैं। फाइन। अब बात करते हैं इंसर्शन ऑपरेशन की। इंसर्शन ऑपरेशन, इंसर्शन इन, चाहे आप मिन heap ले लो चाहे आप मैक्स heap ले लो। तो सपोज करो मेरे पास एक इनपुट है heap, एक इनपुट है heap, मैं मिन heap का केस ले रहा हूं, 10, 20, 30, 40, 50, 60 और 70। सपोज करो हमें एक एलिमेंट इंसर्ट करना है, लेट इंसर्ट 100। तो क्योंकि ये लास्ट लेवल कंप्लीटली फिल्ड है, तो अगर नहीं होता तो उस, उस पोजीशन पे जाके एलिमेंट को मैं इंसर्ट करता पहले। क्योंकि ये लास्ट लेवल कंप्लीटली फिल्ड है, बट heap क्या है, ऑलमोस्ट कंप्लीट बाइनरी ट्री होता है, जरूरी नहीं कि कंप्लीट बाइनरी ट्री हो, बट मैंने इस केस में जो एग्जांपल लिया है that is complete binary tree. अब 100 है तो मैं यहाँ पे 100 को पहले इंसर्ट कर दूँगा, मैंने कर दिया। अब क्योंकि मुझे heap की प्रॉपर्टी भी मेंटेन करनी है, और ये कौन सा heap था, मिन heap, तो heap अब इंसर्ट करने में कांस्टेंट टाइम प्लस इस heap की प्रॉपर्टी को भी सेटिस्फाई करना है, तो पेरेंट के साथ 100 के पेरेंट के साथ कंपैरिजन करूँगा। 40 and 100 minimum is parent, fine, it means मुझे स्वैप नहीं करना है क्योंकि मिन heap है, पेरेंट हमेशा छोटा होगा। तो एक कंपैरिजन किया कांस्टेंट टाइम, तो बेस्ट केस में कितना टाइम लगा, constant plus constant is constant. In the similar way अगर मैं बात करूँ दूसरे केस की, मान लो 10 है, 20 है, 40 है, 30 है हमारा यहाँ पे, 60 है, 90 है, 100 है और ये 150 है, फाइन। और अब मेरे को एक एलिमेंट इंसर्ट करना है, दैट इज 5। मैंने कर दिया, कितना टाइम लगा अभी तक, कांस्टेंट, बट heap की प्रॉपर्टी को भी मेंटेन करना है, पेरेंट के साथ कंपैरिजन करूँगा, पेरेंट ये newly inserted element and parent, कौन सा छोटा, न्यूली इंसर्टेड एलिमेंट, तो क्या करूँगा, स्वैप करूँगा, मींस 5 यहां आएगा और 30 यहां आएगा, fine. In the similar way 5 और 20 को भी मुझे चेक करना है और स्वैप ऑपरेशन परफॉर्म करूँगा, यहां मेरा 5 आएगा, यहां मेरा 20 आएगा। In the similar way 5 and 10, यहां 5 आएगा, यहां 10 आएगा, तो रिस्पेक्टिव ट्री क्या बन गया, 5, 10, 40, 20, 60, 90, 100, 150 एंड 30। तो अब मुझे ये बताइए कि मुझे, हमने ये भी डिस्कस किया हुआ है कि कंप्लीट बाइनरी ट्री का जो हाइट रहता है वो लॉग एन है, तो क्या क्या किया मैंने, लॉग एन कंपैरिजन किया और लॉग एन स्वैप किया, तो c plus log n plus log n is 2 log n plus c, constant को हटा दिया, 2 log n 2 को हटा दिया, big O of log n। It means worst case में मिन heap या फिर मैक्स heap में एक एलिमेंट को इंसर्ट करने का टाइम है log n in the case of worst, best case में constant time, fine. In the similar way अब हम बात करते हैं डिलीट, सॉरी, ठीक है, तो फाइनली हम डिस्कस करें तो हमने ये फाइंड आउट किया to insert an element, to insert an element in min heap, मैं मिन heap का एग्जांपल ले रहा हूं, आप मैक्स heap भी कर सकते हो, मिन heap और मैक्स heap इज Best case constant, worst case log n. एक एलिमेंट को इंसर्ट करने का time n element, best case में कांस्टेंट, वर्स्ट केस में लॉग एन, क्योंकि हाइट लॉग एन है तो log n comparison, log n swap. Worst case में लीफ नोड से लेके रूट लेवल तक हमें कंपैरिजन और स्वैप करने पड़ सकते हैं। That is the main case. Fine, तो ये है। तो अगर मान लो मुझे एन एलिमेंट इंसर्ट करने हैं, to insert n element in min heap, how much time it will take? It will take big O of एक एलिमेंट के लिए log n, तो n एलिमेंट के लिए n log n। ये मैं वर्स्ट केस की बात कर रहा हूं क्योंकि बेस्ट को हम कंसीडर नहीं कर रहे हैं। बेस्ट के केस के लिए log n ही होगा। फाइन, तो that is n log n। तो ये ध्यान रखना कि अगर आपको heap को कंस्ट्रक्ट करना है, क्योंकि heap को क्यों कंस्ट्रक्ट कर रहे हैं, क्योंकि heap में अगर मिन heap की बात करूं तो मिनिमम एलिमेंट आपको रूट लेवल कांस्टेंट टाइम में फाइंड हो जाएगा, but in the case of array आपको ऑर्डर ऑफ एन टाइम लगेगा। फाइन, सो हमने डिस्कस किया मिन heap में और मैक्स heap में इंसर्शन का टाइम क्या है, और एन एलिमेंट का अगर मुझे heap क्रिएट करना है तो एन लॉग एन टाइम लगेगा। बाद में हम एक और एल्गोरिथम रीड करेंगे that, that build the heap in order of n time. अभी एन एलिमेंट की heap को कंस्ट्रक्ट करने के लिए n log, n log n time लग रहा है, बट पार्ट टू में हम डिस्कस करेंगे कि ये ऑर्डर ऑफ एन में भी हो सकता है। कैसे होगा उसका ट्रिक हम जानेंगे। अब हम बात करते हैं डिलीट ऑपरेशन की। Delete in heap, delete operation. देखो मान लो मैं एग्जांपल ले रहा हूं, मिन heap है हमारे पास, तो 10, 20, 30, 40, 50, 60 और 70। फाइन, अब याद रखना कि heap में आप सिर्फ रूट एलिमेंट डिलीट कर सकते हो। फाइन, तो हमें डिलीट क्या करना है, डिलीट करना है 10। 10 को डिलीट किया, ठीक है। अब 10 का स्पेस वेकेंट हो गया, यहां पे किसको भेजें, तो आपको क्या करना है, डिलीट ऑपरेशन के लिए जो लास्ट एलिमेंट है इस ट्री में, इस ट्री में जो लास्ट एलिमेंट है उसको 10 की जगह रखना है। तो यहां पे ट्री क्या बन जाएगा, 70, 20, 30। याद रखना heap में हम हमेशा चाहे मिन heap हो चाहे मैक्स heap हो, हम सिर्फ और सिर्फ रूट को डिलीट कर सकते हैं। 20, 30, 40, 50 एंड 60, क्योंकि 70 तो ऊपर चला गया और 10 डिलीट हो गया। फाइन। अब देखो क्योंकि ये कौन सा heap था, मिन heap था, तो मुझे क्या ये मिन heap है? नहीं है, तो मुझे अगेन क्या करना पड़ेगा, हीपीफाई ऑपरेशंस लगाने पड़ेंगे। फाइन। देखो मिन heap बनाना है 70, ये 70 है, 70 के चाइल्ड कौन है, 20 और 30, कौन सा छोटा, 20, तो 20 यहां आ जाएगा और 70 इसकी जगह चला गया। फाइन। अब देखो 70, 70, 70, 40, 45, कौन सा छोटा, 40, 70 कहां जाएगा, यहां। तो फाइनली ट्री आपका क्या बन गया, देखो 20, दैट 40, 30, 70, 50 एंड 60, ये आपका फाइनली ट्री बन गया। क्या ये मिन heap है? हाँ है। तो आपने देखा कि एक्चुअल में आपने क्या क्या ऑपरेशन परफॉर्म किए, आपने लास्ट एलिमेंट को इस एलिमेंट की जगह लेके आए, that mean constant time लगेगा आपको ये ऑपरेशन करने में। फिर आपने वेस्ट वर्स्ट केस में लॉग एन कंपैरिजन और लॉग एन स्वैप किए, तो log n comparison plus log n, क्यों किए, क्योंकि हाइट क्या है, लॉग एन ही होती है। Fine, that's why c plus log n plus log n is c plus two log n, constant है हटा दिया, टू लॉग एन टू हटा दिया, बिग ऑफ लॉग एन, क्योंकि असिम्प्टोटिकली हम टाइम को फाइंड कर रहे हैं। तो डिलीट करने में कितना टाइम लगा, लॉग एन, एक एलिमेंट को डिलीट करने में, चाहे वो मिन heap हो चाहे मैक्स heap हो, लॉग एन टाइम लगेगा। तो इस वीडियो में अभी तक हमने देखा what is heap, types of heap, binary tree, complete binary tree, almost complete binary tree, best case, worst case time complexity, insertion operation and delete operation time complexity. तो my dear students, hopefully आपको ये चीजें समझ में आई होगी। अगर नहीं आई है तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं आपकी अपनी कोई भी क्वेरी। और ध्यान रखें, Engineers Career Point जो कि सिचुएटेड है Chandigarh सेक्टर 34 में, Engineers Career Point, फाइन। हम फर्स्ट ऑफ जून से अपनी GATE की लाइव क्लासेस स्टार्ट कर रहे हैं। ऑफलाइन मोड में भी है, लाइव क्लासेस भी है, क्योंकि अभी जो स्टूडेंट्स ऑनगोइंग स्टूडेंट्स हैं उनके exam चल रहे हैं। होपफुली आप अपने बेस्ट तरीके से exam को अटेम्प्ट करें और जब भी आप फ्री हो जाए तो अगर आपका कोई भी आपको चाहते हैं, आप चाहते हैं कि आपके जो कोर फंडामेंटल सब्जेक्ट्स हैं उनमें काफी पकड़ हो आपकी, आपके फंडामेंटल सारे क्लियर हो, अगर आपको हायर स्टडीज के लिए जाना है या आपको किसी भी पीएसयूज के लिए जाना है या किसी भी प्लेसमेंट के लिए जाना है, तो आप समझ सकते हैं कि एल्गोरिथम, डेटा स्ट्रक्चर और प्रोग्रामिंग, ऑपरेटिंग सिस्टम, डीबीएमएस, ये वो कुछ सब्जेक्ट है जो किसी भी कंपनी में, किसी भी पीएसयूज में, इवन GATE में, हर जगह आपके साथ रहेंगे।
तो माय डियर स्टूडेंट्स, हम बैच स्टार्ट कर रहे हैं फर्स्ट ऑफ जून से। ऑनलाइन मोड में भी रहेगा, ऑफलाइन मोड में भी करे, रहेगा। आपको कंप्लीट कंटेंट प्रोवाइड किया जाएगा, कंप्लीट टेस्ट सीरीज प्रोवाइड की जाएगी। और अगर आपकी क्वेरी है तो आप Engineers Career Point के website को विजिट कर सकते हैं, हमारे एग्जीक्यूटिव से बात कर सकते हैं, और अगर स्टिल आपकी कोई क्वेरी है तो आप हमारे डिफरेंट मेंटर से भी बात कर सकते हैं। Thank you, thank you so much.